नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 17,360 पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड 40,600 पे। अगर यहाँ पे समझने की कोशिश करें मार्केट किस साइड मूवमेंट कर सकता है तो देखो गैप अप में आपको एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी। ये मैंने आपको कल भी बताया था कि गैप अप होता है तो आप एक बार प्रॉफिट बुकिंग के लिए प्ले कर सकते हो, तो वो होती हुई दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे क्या एक बाइंग सेटअप बन रहा है, उस बाइंग सेटअप पे हम थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं उस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिएगा। ऑप्शन चेन डाटा में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे ऑप्शन चेन डाटा में हमें देखने को मिल रहा है 17,300 की जो कॉल है वहाँ पे 49 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, पुट पे कितना है 76 लाख का ओपन इंटरेस्ट। 17,400 की कॉल पे 89 लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे कितना है 45 लाख का ओपन इंटरेस्ट। 17,500 की जो पुट है वहाँ पे 23 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, कॉल पे कितना है 82 लाख का ओपन इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या है कि 17,400 कहीं ना कहीं निफ्टी एक बार दोबारा से टेस्ट कर सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, बट उसके लिए बैंक निफ्टी को साथ देना ज़रूरी है। ठीक है, चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैं 5 मिनट का चार्ट लगा रहा हूँ। ये आपके पास 5 मिनट का लो मिला हुआ है, अब ये लो के ऊपर ट्रेड कर रहा है। डे हाई का टारगेट यहाँ पे एक बार ज़रूर मिल सकता है, इतना आप क्लियरली समझ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे इसने जो ब्रेकआउट दिया था वहीं पे सपोर्ट लेने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, इतना आपको क्लियरली समझ में आ गया निफ्टी में। तो ऊपर की साइड आपको एक बार क्या टारगेट मिल सकता है, अराउंड 17,400 और 430 तक का टारगेट आपको एक बार देखने को मिल सकता है। सेलिंग के लिए आप तभी जाइएगा जब 17,300 के नीचे ट्रेड करने लगे। ऊपर से जिसने शॉर्ट किया था उसका प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे हो चुकी है, मतलब प्रॉफिट यहाँ पे बुक हो चुका है। अब यहाँ पे फर्दर शॉर्ट करने का मतलब ये है कि 17,300 ब्रेक हो तभी करिएगा, अदरवाइज ये बाउंस कर करके ऊपर आता रहेगा। थोड़ा सा कंसोलिडेशन वाला माहौल दिख रहा है। ठीक है, वहीं अगर बैंक निफ्टी में चलते हैं तो बैंक निफ्टी को अगर आप देखोगे तो बैंक निफ्टी आपको के लिए क्या दिख रहा है कि अगर ऊपर की साइड इसको जाना है तो जाहिर सी बात है आज के हाई के ऊपर सस्टेन करेगा तो अच्छी बात है, थोड़ा सा ऊपर की तरफ मूव करने की कोशिश कर सकता है, बट फिलहाल एक कंसोलिडेशन सा दिख रहा है बैंक निफ्टी में। तो इंपॉर्टेंट यही है कि बैंक निफ्टी थोड़ा सा मूव करना स्टार्ट करे। थोड़ा सा मार्केट का मोमेंटम मिसिंग रहेगा आज के ट्रेडिंग सेशन में, इतना आप क्लियरली समझ लीजिएगा। जब तक डे हाई के ऊपर सस्टेन नहीं करेगा तब तक ये थोड़ा सा मोमेंटम इसका स्लो रहेगा और कंसोलिडेशन वाला रहेगा, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन करंटली देखते हैं तो पॉजिटिव है, ऐसी कोई ज़्यादा नेगेटिविटी नहीं दिख रही है। डाउ फ्यूचर और नैस्डैक फ्यूचर थोड़ा सा नेगेटिव 82 पॉइंट नेगेटिव कामकाज कर रहा है, बट ज़्यादा कोई नेगेटिविटी हमें देखने को नहीं मिल रही है। ठीक है, इतना समझ में आ गया। तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन वाला व्यू आप लेके चल सकते हो आज के ट्रेडिंग सेशन में। कोई बड़ा मोमेंटम होगा इसके चांसेस थोड़े से कम दिख रहे हैं फिलहाल, इतना आप क्लियरली समझ लीजिए। ठीक है, तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।